जय हिंद दोस्तों। आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि कैसे आप अपना naya rashan card बनवा सकते हैं, यानी कि अगर अभी तक आपका naya rashan card नहीं बना है तो कैसे आप उसके लिए online आवेदन कर पाएंगे, वो भी बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बने रहिए, शुरू से लेकर एंड तक मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, वो भी बहुत ही आसानी से, कि आप कैसे online आवेदन कर कर अपने मोबाइल से ही अपने लिए अपना naya rashan card apply कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए दोस्तों बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बता दूं कि naya rashan card apply करने के लिए आपको क्या योग्यता होनी चाहिए, यानी कि क्या क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए तब आप naya rashan card बनाने के लिए online आवेदन कर सकते हैं। तो देखिए, पहला आपके पास क्या होना चाहिए, भारत के नागरिक होने चाहिए। ठीक है, यानी कि भारतीय नागरिकता होनी चाहिए, 18 साल से अधिक होनी चाहिए आयु आपकी, यानी कि उम्र। ठीक है, और परिवार का कोई भी सदस्य सरकारी नौकरी में ना हो। ठीक है, परिवार का कोई सदस्य आयकर दाता ना हो, यानी कि इनकम टैक्स ना देता हो, भले वो प्राइवेट हो पर इनकम टैक्स ना देता हो। और घर में चार पहिया वाहन नहीं होना चाहिए, यानी चार पहिया वाली गाड़ी कोई सी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, परिवार का कोई भी सदस्य प्रति माह 10,000 रुपये से अधिक ना कमाता हो, यानी कि जो परिवार का कोई भी सदस्य हो वो 10,000 रुपये से अधिक ना कमाता हो। परिवार सामाजिक और आर्थिक तौर पे कमज़ोर होना चाहिए और 4 कमरों वाला पक्का मकान नहीं होना चाहिए। तो ये रही कुछ बेसिक डिटेल्स, यानी कि जे जे रही योग्यता। अगर आपके पास इनमें से कुछ है तो आपका rashan card online आवेदन नहीं होगा, खारिज हो जाएगा। ठीक है, अगर आप online आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब देखिए, अब बात करते हैं कि कैसे आप इसके लिए online आवेदन कर सकते हैं। देखिए, किन दस्तावेज की जरूरत होगी, online rashan card कैसे बनाएं। ठीक है, तो देखिए दस्तावेजों की मैं बता देता हूं कि आवेदक का आधार कार्ड होना चाहिए, यानी कि जो भी अपने नाम पर rashan card के लिए online आवेदन कर रहा है उसका आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, बैंक खाता पासबुक होना चाहिए। परिवार के मुखिया यानी जिनका नाम से आवेदन किया जा रहा है, ठीक है, उनका आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र व निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद देखिए लिखा है परिवार के अन्य सभी सदस्यों का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए, और एक चालू मोबाइल नंबर और पूरे परिवार का सामूहिक फोटो होना चाहिए, यानी कि पूरे परिवार का एक फोटो होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, उपरोक्त सभी दस्तावेजों की पूर्ति करके आप अपने नए rashan card हेतु online आवेदन कर सकते हैं। अब online आवेदन करने की प्रक्रिया क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए, आपको सबसे पहले इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर जाना है। ये रही इसकी आधिकारिक वेबसाइट, जो कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर आ जाएंगे, जैसा कि मैं यहाँ पर आधिकारिक वेबसाइट पर पहुँच रहा हूँ। तो जैसे ही आप इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर आएंगे, अब आपके सामने एक पेज खुलकर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आएगा। ये इसकी आधिकारिक वेबसाइट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको ऊपर की साइड में कॉर्नर पे दिख रहा होगा साइन इन या रजिस्टर। ठीक है, आपको इस साइन इन या रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, पब्लिक लॉगिन और ऑफिशियल लॉगिन। तो आपको यहाँ पर पब्लिक लॉगिन जो लिखा हुआ है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पब्लिक लॉगिन पे क्लिक करेंगे, अब आपके सामने फिर से कुछ नया इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ गया है। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड है, यहाँ पर डाल देना है और गेट OTP पे क्लिक करके
online आवेदन कर पाएंगे।
ठीक है दोस्तों, आज के लिए यही इतनी ही वीडियो है। उसके बाद अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, तो मैं आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो और बना दूंगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।